जय हिंद साथियों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे रेलवे बोर्ड ने फर्जीवाड़ा रोकने के लिए कौन कौन से नए नियम बनाए हैं, क्या इससे आम छात्रों को भी परेशानी हो सकती है, सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। रेलवे परीक्षा में फर्जीवाड़ा नहीं होगा अब आसान, रुकेगी धांधली, जिस पद के लिए होंगे क्वालिफाई उसी की मुख्य परीक्षा में होंगे शामिल। बदली हुई प्रक्रिया से बेहतर अंक प्राप्त करने वाले छात्रों को फायदा। पटना रेलवे भर्ती बोर्ड की ntpc परीक्षा में फर्जीवाड़ा करना आसान नहीं होगा। इस बार उम्मीदवार की फोटो कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखेगी, फॉर्म में भरे हुए फोटो से उनका मिलान कराया जाएगा। इसमें अगर थोड़ा भी बहुत कंफ्यूजन हुआ तो लड़के की उम्मीदवारी को रद्द कर दिया जाएगा। अभी तक परीक्षार्थियों से पहले स्कॉलर को बैठाने के लिए फोटो को ऐसा स्कैन करा देते थे जिसमें कुछ पता ही नहीं चलता था। स्कॉलर बैठकर परीक्षा दिलाकर पास करा देते थे। पर इस बार बायोमेट्रिक उपस्थिति के अलावा उम्मीदवारों को कई अन्य प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। यह पूरी परीक्षा ऑनलाइन तीन चरणों में होगी। परीक्षा में निगेटिव मार्किंग होगा। इसके अलावा ntpc की परीक्षा में एक और बड़ा बदलाव किया गया है। वैसे उम्मीदवार जिन्होंने जिस पद के लिए अपनी उम्मीदवारी की है उसी में उसका चयन किया जाएगा। पहले एक परीक्षा के माध्यम से सभी पदों के लिए उम्मीदवार चयनित कर लिए जाते थे, जैसे ASM, goods guard, CA, TA सहित कई पदों के लिए एक ही परीक्षा से चयनित हो जाते थे। इस बार मुख्य परीक्षा में उम्मीदवारों को अंकों के आधार पर प्रत्येक पद के लिए चयनित किया जाएगा। मुख्य परीक्षा में अलग-अलग पदों के लिए परीक्षा देनी होगी। तो इस बार रेलवे भर्ती बोर्ड ने परीक्षाओं के लिए कुछ नए नियम बनाए हैं। देखिए फर्जीवाड़ा रुकता है या नहीं। तो आज का वीडियो यहाँ समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।